ये हुक बेटा खींचेगा और हुक के खींचने की वजह से, हुक के खींचने की वजह से ये पॉइंटर स्लाइड करेगा और जिस निशान पे पॉइंटर चला गया उस निशान के अकॉर्डिंग हम बॉडी का मास कहते हैं, है ना बेटा? बात समझाना? और तुम समझ पाता होगा कि जहाँ खींचा बेटा ब्लॉक को, ब्लॉक ने हुक को खींचा और कहीं पे रुक गया। अब जहाँ कहीं भी रुका, क्या कहोगे उस जगह के लिए? कहोगे बेटा ऊपर से काम कर रहा है स्प्रिंग फोर्स और नीचे काम कर रहा है बेटा एमजी। तो जहाँ कहीं भी बेटा इक्विलिब्रियम होगा, है ना बेटा? हाँ सही लिखा है बच्चे ने, दर्श ने, Spring balance यूज वाली गैस सिलेंडर वगैरह तोलते हैं बेटा, है ना? तो देखो बेटा, तो एफ स्प्रिंग फोर्स नीचे एमजी, तो जहाँ कहीं भी इक्विलिब्रियम होगा बेटा तो कहोगे F S equal to M G, F S equal to M G, है ना बेटा? इसके अंदर में होता है बेटा एक स्प्रिंग, इस सिलेंडर के अंदर में होता है बेटा स्प्रिंग, और वो स्प्रिंग खींचता है, है ना? तो देखो बेटा एफ एस बराबर एम जी है, तो एम बराबर कितना हुआ? एफ एस बाई जी ना बेटा। इसका मतलब क्या कहोगे, ये कैसे काम करता है? तो कहोगे ये रीड करता है क्या बेटा? तो कहोगे एफ एस बाई जी। समझे बेटा? कोई भी Spring balance क्या करता है रीड? एफ एस बाई जी। ठीक है बेटा, अब आ जाओ इसके ऊपर। ठीक है बेटा, इसके लिए कहोगे अगर, सुनना ध्यान से, तो कहोगे देखो बेटा इस वाले पॉइंट पे, इस वाले पॉइंट पे ये Weighing machine, ये हमारा है Weighing machine, है ना बेटा, और ब्लॉक का, ये ब्लॉक का मास मान लेते हैं हम कैपिटल एम, है ना बेटा। तो कहोगे ब्लॉक का और Weighing machine का, देखो बेटा ये बीच में है कॉन्टेक्ट सरफेस, तो कहोगे इस कॉन्टेक्ट सरफेस पे होगा बेटा इक्वल एक्शन रिएक्शन फोर्स। तो कहोगे Weighing machine इस ब्लॉक के ऊपर ऐसे फोर्स लगाएगा नॉर्मल, है ना बेटा, और ये जो है इस Weighing machine पे ऐसे लगाएगा नॉर्मल। बोलो बेटा ये क्या हुआ? एक्शन रिएक्शन फोर्स। ठीक है बेटा, अगर तुम इस ब्लॉक का एफबीडी बनाओगे तो कहोगे ब्लॉक का हमारा एफबीडी के लिए इधर आएगा बेटा नॉर्मल और यहाँ आएगा बेटा एमजी, है ना। तो अगर ये ब्लॉक इक्विलिब्रियम में है बेटा, इसका मतलब क्या कहोगे, एन बराबर एमजी। तो बेटा एन बराबर एमजी तो एम बराबर एन बाई जी, है ना बेटा। तो क्या कहोगे, ये क्या रीड करता है, तो कहोगे रीड्स एन बाई जी, है ना बेटा। ये Weighing machine रीड क्या करता है, एन बाई जी। ठीक है बच्चा, है ना। देखो महसूस करो भाई, जिस सरफेस पे Weighing machine की सतह पर, Weighing machine के सरफेस पर जितना बेटा फोर्स का दबाव पड़ेगा उतना ही वो रीड करेगा ना बच्चा। Weighing machine पे तुम पूरे चढ़ के खड़े हो जाओ या सिर्फ एक पांव रखो, दोनों में रीडिंग अलग अलग आएगी ना बेटा। फिर वही पांव रख करके थोड़ा जोर से दबाओ, जोर से दबाओगे बेटा रीडिंग बदलेगी। इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है बेटा हम लोग को? Weighing machine क्या कर रहा है रीड, तो सरफेस पर का दबाव कर रहा है बेटा रीड वो, ठीक है। यहां देखो बेटा, इस वाले में कहोगे, इस वाले में अगर मान लो कि इस तरफ का मास हमारा है M1 और इस तरफ का मास है बेटा M2। M1 किसका मास? तो कहोगे M1 मास जो है वो बाएं पलड़े का पूरा मास है, मतलब पलड़े का मास और प्लस ब्लॉक का मास, ठीक है बेटा। ये M2 जो है ये पूरे पलड़े का मास है दाईं तरफ का, ठीक है बच्चा। इस तरफ मैंने मान लिया L1, इस तरफ मैंने मान लिया L2, है ना बेटा। तो देखो ये वाला बैलेंस जब इक्विलिब्रियम में नहीं होगा तो ऐसे ऐसे झूलता है, है ना बेटा। ऐसे झूलने का मतलब क्या है? रोटेशन, है ना बेटा। तो अगर ये बैलेंस है इसका मतलब बेटा नेट टॉर्क जीरो है, है ना। तो याद रखना हमेशा इस बात को, Beam balance जो है बेटा ये फोर्स पे नहीं टॉर्क पे काम करता है, ठीक है। तो क्या कहोगे? इन इक्विलिब्रियम, है ना बेटा, sigma torque is equal to zero, ठीक है बेटा। तो टॉर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू डिस्टेंस। तो फोर्स यहां से हुआ एम टू जी, यहां से हुआ एम वन जी, तो M one G L one, ठीक है बेटा। तो क्या कहोगे, जहां इक्विलिब्रियम होगा वहां बेटा M one G L one equal to M two G L two, M one L one equal to M two L two, ठीक है बेटा। तो Beam balance इस इक्वेशन के तहत काम करता है बेटा, ठीक है। लिख लो इसको, नोट कर लो बच्चा।
बेटा Beam balance टॉर्क रीड नहीं करता, बोलो टॉर्क से बैलेंस होता है। Beam balance अगर बैलेंस्ड है मतलब नेट टॉर्क जीरो है। एल वन एल टू बेटा डिस्टेंसेज हैं, लेंथ है। हाँ बेटा अगर बैलेंस सही है ना, अगर बैलेंस इक्विलिब्रियम में है, एल वन बराबर एल टू है बेटा, तो एम वन बराबर एम टू होगा। बिल्कुल सही बात गर्वित, बिल्कुल सही कहा। इरेज कर दूँ बेटा? इरेज कर रहा हूँ बेटा।
चलो क्वेश्चन लिखा जाए। देखो बेटा क्वेश्चन क्या है, in a beam balance, in a beam balance arm length, arm length are equal. ठीक है बेटा, क्या बोलोगे, दोनों तरफ आर्म लेंथ बेटा बराबर है। ठीक है, लिखो if a block is placed on right pan, right pan है ना बेटा, दाहिने तरफ के पैन पे एक मास रख दिया। ठीक है बच्चा, a weight of, a weight of 6 kg on, on left pan balances it. ठीक है बच्चा, and if, and if same block is placed, same block is placed on left pan, है ना बेटा, a mass of, a mass of, है ना बेटा, मास लिख देते हैं यहाँ पे, a mass of 5 kg is required on right pan, right pan to balance it. ठीक है बेटा, तो कहता है find actual mass of block. चलो बनाओ बच्चा, M R T H A mister Thakur, ये कौन सा चैप्टर है बेटा? ये लॉज ऑफ मोशन है, लॉज ऑफ मोशन चैप्टर है ये।
शिवम का आंसर है 5.5, आदि का आंसर है 5, अमित शुक्ला 5.5, संदीप 5.5, आदि 5 आंसर। मयंक तिवारी 5.5, रितिका 5.5, अभय प्रताप 5, हर्षदीप 5.5, उस्मान खत्री 5.5, मोहित पालीवाल 5.5, प्रियांशी 5.5, क्वाजी 5, संभवी 5.5। तो देखो बेटा, सवाल कहता है Beam balance में आर्म लेंथ इक्वल नहीं है, इक्वल है, है ना बेटा। तो देखो बेटा, इस Beam balance में ये कंफर्म हो गया कि इसके आर्म लेंथ जो है बेटा, ये इसके आर्म लेंथ जो है ये दोनों बराबर है, मान लिया इसको एल और एल, ठीक है बेटा। लेकिन इधर जब हम बेटा ब्लॉक को रखे तो यहाँ 6 किलोग्राम बैलेंस किया, और जब यहाँ बेटा हम लोग ब्लॉक को रखे तो यहाँ 5 किलोग्राम बैलेंस किया। मतलब ये तो पक्का समझ में आ गया कि ये Beam balance गड़बड़ है। बोलो बेटा, है ना, दुकानदार बेईमान है, ये क्लियर हो गया। बोल बच्चा, है ना। तो देख बेटा, अगर कुछ ना कुछ गड़बड़ है तो ये तो कंफर्म है कि ये लंबाई बराबर है, इसका मतलब एक ही हो सकता है ऑप्शन कि दोनों पेन का मास अलग अलग हो, है ना बेटा? सिर्फ खाली पेन का, सिर्फ पेन का मास अलग अलग हो, है ना बच्चा? तो मान लेते हैं, चलो इस पेन का मास मैंने मान लिया बेटा एक्स किलोग्राम और इस पेन को मैंने मान लिया वाई किलोग्राम। एक्स वाई क्या है? तो कहोगे सिर्फ खाली पलड़े का मास, खाली पलड़े का मास अलग अलग है, ठीक है बच्चा? जब मैंने इस तरफ में ब्लॉक रखा बेटा, है ना, इस तरफ में ब्लॉक रखा कितना, एम मास, है ना बेटा? तो यहाँ मेरा कितना बैलेंस किया, तो यहाँ बैलेंस किया बेटा सिक्स किलोग्राम, है कि नहीं? तो इक्वेशन कैसे बनेगा, इक्वेशन कैसे बनेगा Beam balance वाला? तो कहोगे टोटल मास कितना हो गया बेटा, तो कहोगे सिक्स प्लस एक्स, है ना बेटा, into L should be equal to M plus Y into L. बोलो बेटा equation number one, equation number one, ठीक है बच्चा। अब कहता है यहाँ तुमने रखा अब फाइव किलोग्राम और यहाँ रखा बेटा मास एम, तो फिर बैलेंस हो गया। अब क्या लिखोगे इक्वेशन, लिखोगे M plus X into L should be equal to five plus Y into L, equation number two. बोल बच्चा ये बात समझा? तो देखो बेटा दोनों में एल कैंसिल हो गया, दोनों में एल कैंसिल हो गया। अब टू माइनस वन करो, जब टू माइनस वन करोगे बेटा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा m minus six equal to five minus M, इसका मतलब two M equal to eleven, तो m equal to five point five kilogram. समझ गए बेटा, m equal to five point five kilogram. Clear? लिख ले बच्चा। हाँ निकेत आ रहा है मैसेज। अब चलो क्वेश्चन स्लाइटली चेंज, क्वेश्चन में स्लाइड चेंज कर रहा हूं बेटा, मैं क्वेश्चन में कर रहा हूं in a beam balance, in a beam balance pans are massless if a, बनाओ अब। अब कंफर्म है बेटा कि पैन हमारा मासलेस है, लेकिन आर्म लेंथ बराबर है या नहीं है नहीं पता।
शिवम बिल्कुल सही, उत्कर्ष सही, अली हैदर सही, लुभावनी सही, शिवम यादव सही, अली हैदर, लुभावनी, नवदीप बता रहा है 5.47, उस्मान रूट थर्टी सही है, निखिल सही, क्वाजी सही, अभय प्रताप सही, हर्ष सही, सब लोग सही हो, सब लोग का बिल्कुल सही बच्चा, सब लोग का बिल्कुल सही, गुड। तो देख बच्चा, इस सवाल में एक कंफर्म बेटा कि पेन का मास नहीं है, तो देख बेटा पेन का मास नहीं है तो पेन तो हो गया बेटा मासलेस, है ना। फिर भी देखो बैलेंस सही नहीं है बेटा, बैलेंस अगर सही नहीं है, है ना, क्योंकि एक तरफ पांच केजी आ रहा है, एक तरफ छह केजी आ रहा है, है ना बच्चा, तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। पेन में गड़बड़ होने का चांस ही नहीं क्योंकि वो मासलेस है। इसका मतलब क्या मानना है बेटा कि ये लंबाई हमारी अलग अलग हुई, इसका मतलब, इसका मतलब ये लंबाई हो सकती है बेटा अलग अलग, है ना। तो देख बच्चा, अगर लंबाई अलग अलग है तो पहले में इक्वेशन क्या बनेगा बेटा, पहले में इक्वेशन बनेगा हमारा six into L one equal to M into L two. बोलो बेटा इक्वेशन नंबर वन है ना। अब तुमने मास यहाँ पे रख दिया एम, तो यहाँ मास आया बेटा फाइव किलोग्राम। इसका मतलब इक्वेशन क्या हो जाएगा अब, अब हो जाएगा बेटा।
M into L one equal to five into L two, equation number two, है ना बेटा। अब दोनों को डिवाइड कर लो, तो दोनों को डिवाइड कर लोगे बेटा, दोनों को डिवाइड कर लोगे तो हो जाएगा m by six is equal to five by M, so m equal to square root thirty K G, ठीक है बेटा। एम की वैल्यू स्क्वायर रूट थर्टी किलोग्राम, ठीक है। <laughs> मेरे सारे केस में दुकानदार बेईमान होता है, क्वाजी फुजल लिखा है। नहीं बेटा ऐसा थोड़ी है। सोचो Newton's लॉ ऑफ मोशन में हजारों क्वेश्चन है, लेकिन मैंने दुकानदार के बेईमान दो ही बार ना कहा, मतलब नौ सौ अंठानवे बार सही होता है। बोलो है कि नहीं? <laughs> ऐसा बिल्कुल नहीं बेटा, दुकानदार ईमानदार भी होते हैं, बिल्कुल सही बात, कोई दिल पे लेने की बात नहीं इसमें यार। <laughs> चल देख बेटा क्वेश्चन, मान ले बेटा एक लिफ्ट, इस लिफ्ट में एक Weighing machine है, ये हमारा है बेटा Weighing machine, ठीक है बेटा। इसमें ऊपर एक रखा है बेटा ब्लॉक, इस पे रखा है बेटा एक ब्लॉक, और यहाँ से ये लगा है बेटा Spring balance, है ना। ये हमारा क्या है, Spring balance. ये हो गया Spring balance, ये हो गया Weighing machine, ठीक है बेटा। ब्लॉक का मास एम लिखा है, ठीक है। तो देखो बेटा, जब ये ऊपर दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से जा रहा है, है ना, तो कहेंगे in the above case, in the above case reading of spring balance is 40 kilogram and, and weighing machine is 20 kilogram, ठीक है बच्चा। इसका रीडिंग है बेटा 40 किलोग्राम और इसका रीडिंग आ रहा है 20 किलोग्राम, ठीक है बच्चा। अब कहता है if first part what will be, what will be there, नहीं, पहला क्वेश्चन फाइंड mass of the block. पहला सवाल है बेटा कि ब्लॉक का मास बताओ। बी फाइंड रीडिंग्स, रीडिंग्स बताओ if the lift is at rest. Lift जब रुका हुआ होगा बच्चा, है ना, तो कितना होगा रीडिंग। तीसरा, find readings if the lift accelerates downward with 5 meter per second square. ठीक है बेटा, चलो करो, बनाओ बनाओ। अली हैदर बिल्कुल सही। उत्कर्ष चेक करो बच्चा, अली हैदर तुम भी चेक करो। 5 किलोग्राम सही आंसर नहीं है बच्चा, ना ही फाइव बाई थ्री सही है। हाँ अली हैदर अब सब सही दिया आंसर, पहला का आंसर सही तुम्हारा, बिल्कुल सही अली हैदर, आगे बढ़ो। उस्मान सही है फर्स्ट पार्ट। उत्कर्ष 2.5 क्या लिखा है? मास निकालना है बच्चा, 2.5 नहीं होगा बच्चा उत्कर्ष, गलत है, चेक करो।
अली हैदर थर्ड सही है तुम्हारा। करण चेक करो, राजदीप चेक करो, वैष्णवी चेक कर बच्चा, दक्ष सही बेटा, मोहित चेक कर, अनिकेत तुम भी चेक करो, शिवम सही है तुम्हारा, बी गलत तुम्हारा, उस्मान बी गलत चेक करो, प्रणय धमसरे सिक्स टेन गलत बेटा, सिक्स टेन नहीं होगा आंसर किसी का, लुबावनी फर्स्ट बिल्कुल सही, वैभव गलत, अनिकेत गलत, लक्ष्य गलत, पापी गुड़िया कौन है भाई ये? उल्टा पुल्टा नाम रखोगे बेटा तो बात ही नहीं करूँगा किसी से मैं, जान लो। नाम सही करो सब लोग अपना। दस ट्वेल्व और फाइव, अभय प्रताप ए का दस किलोग्राम नहीं बच्चा। चलो देखो मैं करता हूं, देखो बच्चा फर्स्ट पार्ट के लिए, फर्स्ट पार्ट के लिए देखो बेटा Spring balance क्या करता है रीड एफ एस बाई जी ना बेटा, तो कहोगे F S by G equal to forty, इसका मतलब बेटा एफ एस इक्वल टू चार सौ न्यूटन है ना बेटा। अब कहोगे Weighing machine क्या करता है read N by G, N by G equal twenty, इसका मतलब बेटा एन हो गया दो सौ न्यूटन है ना बेटा। अब चलो ब्लॉक का बनाओ बीडी, तो कहोगे ब्लॉक के बीडी में स्प्रिंग देखो ऊपर खींचेगा बेटा, स्प्रिंग का फोर्स ऊपर की तरफ, जमीन से नॉर्मल ऊपर की तरफ, ग्रेविटेशनल फोर्स एमजी और ऊपर बेटा एक्सेलरेशन ए। तो इक्वेशन क्या लिख दोगे, F S plus N minus M G equal to M A होगा बेटा, होगा। तो देख बेटा एफ एस कितना हो गया चार सौ और ये हो गया बेटा छह सौ, इधर ले जाओ, ये हो गया बेटा ट्वेल्व एम, इसका मतलब एम आ गया बेटा फिफ्टी किलोग्राम, एम हो गया बेटा फिफ्टी किलोग्राम, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं बेटा इसमें, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट पार्ट, तो देखो बच्चा सेकेंड पार्ट के लिए मैं क्वेश्चन इरेज करूँगा, तुम चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो।
स्क्रीनशॉट लो बेटा। अब देखो बी वाला पार्ट में, बी वाले में कहता है बेटा कि अगर लिफ्ट रेस्ट में आ जाए तो देख बच्चा बी वाले पार्ट में अगर मैंने कहा कि lift at rest, lift at rest है ना बेटा, ठीक है। तो देखो बेटा अगर इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाए तो क्या कहोगे? कहोगे अब F S dash plus N dash equal to M G, है ना बच्चा। F S dash plus N dash equal to M G that is equal to 500 newton. बोलो बेटा, ठीक है। अब सोचो, अब थोड़ा यहाँ दिमाग लगाना पड़ेगा। दिमाग तुम्हें लगाना पड़ेगा बेटा कि पहले ये दोनों मिल करके कितना फोर्स दे रहा था, बोलो। पहले ये दोनों मिल करके बेटा कितना फोर्स दे रहा था? ये दे रहा था बेटा 600 न्यूटन, है ना बेटा, ठीक है। लेकिन अब क्या है, अब दोनों मिल करके है बेटा 500 न्यूटन। अब दोनों मिलकर कितना है बेटा? 500 न्यूटन। इसका मतलब ये दोनों फोर्सेस एडजस्ट किए, दोनों को करना पड़ा बेटा एडजस्ट, है ना, बात समझे ना, इन दोनों ने किया एडजस्ट, है ना। तो सोचो स्प्रिंग बेटा अगर अपने फोर्स को कम करेगा, सुनना ध्यान से बेटा कॉन्सेप्ट, स्प्रिंग अपने फोर्स को अगर कम करेगा तो लंबाई छोटी करनी पड़ेगी। तो स्प्रिंग अगर अपने फोर्स को कम किया होगा बेटा तो लंबाई छोटी करनी पड़ेगी, लेकिन लंबाई जैसे ही छोटी करेगा तो यहाँ से कांटेक्ट छूट जाएगा, है ना बेटा। फिर सुनो, अगर स्प्रिंग फोर्स को कम किया होता है ना तो कांटेक्ट छूट गया होता, और अगर कांटेक्ट छूट गया होता बेटा तो एन डैश जीरो होता, तो ये कितना होता 500 न्यूटन, जबकि पहले कितना था 400। तो पहले 400 था और मैंने कहा इसने एडजस्ट किया तो 400 से कम ना होना चाहिए बेटा, ये तो 500 आ रहा है, इसका मतलब गलत है ना, इसका मतलब स्प्रिंग अपना फोर्स कम नहीं कर सकता। ठीक है बेटा, बात समझ गए। तो चलो मान लेते हैं कि बढ़ा लिया होगा, लेकिन अगर बढ़ाया होगा तो लंबाई बढ़ानी पड़ेगी और लंबाई बढ़ने की जगह नहीं है, है ना बेटा। तो ये बात समझ में आ गया हम लोग को, स्प्रिंग फोर्स बढ़ सकता नहीं क्योंकि लंबाई बढ़ने की जगह नहीं है, है ना बच्चा। घट नहीं सकता क्योंकि घटेगा तो कांटेक्ट छूट जाएगा, है ना बेटा, वो भी नहीं हो रहा। इसका मतलब क्या हो सकता है, घट सकता नहीं, बढ़ सकता नहीं, इसका मतलब कांस्टेंट रहेगा ना बेटा। ठीक है, तो क्या कहोगे, as as spring length रिमेन सेम, है ना बेटा? स्प्रिंग की लंबाई सेम रह गई, इसका मतलब एफ एस जो है ना बेटा अभी भी कितना है? 400 न्यूटन। इसका मतलब एफ एस बाई जी का वैल्यू अभी भी कितना आएगा बेटा? 40 केजी ही आएगा। बोलो बात समझ गए? इसका मतलब एन कितना हो गया बेटा? इसका मतलब एन हमारा हो गया 100 न्यूटन। इसका मतलब एन बाई जी का वैल्यू हो गया बेटा 10 किलोग्राम। समझे? तो यही दोनों बेटा हमारा आंसर हो गया। ठीक है कि इस लिफ्ट के रुकने के बाद, लिफ्ट अगर रुक गया तो लिफ्ट के रुकने में स्प्रिंग ने कोई योगदान नहीं दिया, है ना बेटा? लिफ्ट के रुकने में किसने योगदान दिया? सिर्फ और सिर्फ Weighing machine ने। सबको ये बात क्लियर है बच्चा? ठीक है, अब चलो आते हैं तीसरे पार्ट में। सुनना ध्यान से बच्चा, सुनना गौर से बेटा, तीसरा पार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सुनो बेटा, बदमाश 10 कहां से आया? दोनों मिलाकर के 500 है ना बच्चा, ये 400 है तो ये कितना होगा? 100 ही ना होगा बेटा। तो जी से डिवाइड करोगे तो 10 केजी आएगा ना बेटा। अब चलो सी में, चलो देखो बेटा सी वाले में, सी वाले में कहता है कि लिफ्ट का बेटा ब्लॉक का एक्सेलरेशन इस बार नीचे की तरफ 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, है ना बेटा। चलो तो अब इस स्प्रिंग का फोर्स मैंने मान लिया F S double dash, F S double dash, यहां से मान लिया बेटा नॉर्मल एन डबल डैश और नीचे तो बेटा एम जी। तो इक्वेशन क्या हुआ? कहोगे F S double dash plus N double dash minus M G, sorry उल्टा, बॉडी नीचे आ रहा है ना बेटा, नीचे आ रहा है तो M G minus N double dash minus F double dash is equal to M A, है ना बेटा। तो एम जी हमारा कितना हो गया देखो, ये हो गया 500 minus N double dash minus F S double dash equal to 250। इसका मतलब बेटा N double dash plus F S double dash equal to 250 newton, है ना बेटा। इतनी बात समझ में आ गई? इतनी बात समझ में आ गई सबको? अब सुनना ध्यान से एकदम, एक एक वाक्य को, एक एक शब्द को गौर से सुनना, ठीक है बेटा। तो देख इस कंडीशन में ये कितना फोर्स लगाया था बेटा, तो जब 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से ऊपर जा रहा था बेटा, है ना, तो ये लगाया था फोर्स कितना, 400 न्यूटन, और ये लगाया था बेटा 200, है ना। तो दोनों मिलकर ये कितना लगाया था, 600। दोनों मिलके लगाया बेटा 600।
ठीक है बेटा? तो अगर 600 लगाया और अब कितना लगा रहा है? 250। इसका मतलब बेटा दोनों को करना पड़ेगा एडजस्ट, समझ रहे हो ना? दोनों को करना पड़ेगा एडजस्ट, है ना बेटा? तो देखो अब कितने का चाहिए एडजस्टमेंट? तो पहले कितना था बेटा? पहले था बेटा 600, अब कितना है? 250। इसका मतलब 350 न्यूटन का फोर्स कम करना होगा, है ना बेटा? 350 न्यूटन का फोर्स, 350 न्यूटन का फोर्स हमें कम करना है, ठीक है बेटा, है ना? ये कम करने का ऑप्शन क्या है? या तो इसमें कम कराओ, या तो इसमें कम कराओ, या दोनों को मिला के कराओ, है ना बेटा? तुम खुद सोचो, क्या ये अकेला 350 न्यूटन एडजस्ट कर सकता है बेटा? Not possible, ये खुद ही 200 है, नहीं कर सकता। बात समझा ना बेटा? ये नहीं कर सकता अकेला, है ना बेटा? ठीक है, ये अकेला नहीं कर सकता। अब इसको देखें बेटा, हाँ तो ये अकेला कर सकता है, है ना बेटा? दोनों मिलके भी कर सकता है। बोलो बेटा, तो ये क्लियर हो गया ना पक्का कि देखो इसको तो करना ही पड़ेगा एडजस्ट, क्योंकि ये अकेले नहीं कर रहा, है ना बेटा? ये अकेले 350 न्यूटन एडजस्ट नहीं कर सकता। इसका मतलब इसको या तो अकेले करना है एडजस्ट या दोनों मिलके करना है एडजस्ट, है ना बच्चा? सुन गौर से, अगर मैंने कहा बेटा इसने थोड़ा सा भी एडजस्ट किया, अगर थोड़ा सा भी एडजस्ट किया तो ये लंबाई छोटी हो जाएगी, है ना बेटा? और लंबाई छोटी हो जाएगी तो यहाँ से कांटेक्ट उठ जाएगा, और यहाँ से कांटेक्ट उठ जाएगा तो यहाँ का नॉर्मल जीरो हो जाएगा बच्चा। बात समझा? इसका मतलब अकेले इसको करना है बेटा एडजस्ट। समझ में आ गया? क्लियर हो गया बच्चा? क्या लिखोगे, क्या लिखोगे यहाँ पे? In this condition, in this condition spring has to, has to adjust, है ना बेटा? हैज टू एडजस्ट, है ना बच्चा? By, by lowering its value, है ना बच्चा? अपनी वैल्यू को एडजस्ट करने के लिए वैल्यू कम करना पड़ेगा, है ना? इसका मतलब क्या हो गया? तो कहोगे that means, that means contact with weighing machine will be will be broken, है ना बेटा? Weighing machine से कांटेक्ट छूट जाएगा। इसका मतलब एन डबल डैश की वैल्यू जीरो हो जाएगी, है ना बेटा? इसका मतलब Weighing machine का रीडिंग जीरो हो जाएगा। और एफ एस डैश की value, F S double dash की वैल्यू 250 न्यूटन होगी बेटा। इसका मतलब F S dash by G की वैल्यू 25 केजी होगी, समझा? इसका रीडिंग 25 किलोग्राम, इसका रीडिंग जीरो, ठीक है? अली हैदर क्या बिल्कुल सही था बेटा। सर is eldest for क्या है, ये क्या लिखा है बच्चा? उमर, उमर हैंड रेज करो, बोलो उमर,
हेलो।
बोल बच्चा क्या दिक्कत?
सर मैं पूछ रहा था कि इसमें sir F S double dash क्या लिया था?
एफ एस डबल डैश बेटा स्प्रिंग का फोर्स है।
अच्छा सर, और सर मैं पूछ रहा था ये अ, जो डब्ल्यू एम है सर, इसके साइज चेंज नहीं हो सकता? मतलब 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 अ, सर ये ये सर Weighing machine की हाइट नहीं बढ़ सकती क्या सर?
इसका बेटा Weighing machine का किससे बढ़ेगी बेटा? Weighing machine समझते नहीं हो तुम, जिस पे खड़ा होके तौलते हो ना वजन,
यस सर।
खुद का वजन किए हो ना बेटा, तो जिस पे खड़े होते हो वही होता है Weighing machine. तो थोड़ा थोड़ा थोड़े लंबा छोटा थोड़ी ना होगा बेटा,
ओके सर, ओके। ओके सर।
है ना? वो दबता थोड़ी है, खाली प्रेशर मेजर करता है वो। लक्ष्य पूछ रहा है यस, लेक्चर से पहले क्या पढ़े कि अच्छा समझ आए? लेक्चर पे अच्छे ध्यान दो, सब समझ में आएगा। लेक्चर से पहले बस यही पढ़ना होता है कि अपना क्लास नोट्स पहले वाला रिवाइज कर लो, यही बहुत है बेटा। इरेज कर दूं बेटा? ओके बच्चा, देखो बेटा आगे बढ़ा जाए। अब देखा जाए Newton's laws for a system, ठीक है बेटा, एक system के लिए न्यूटन का नियम है ना बेटा, न्यूटन का नियम, न्यूटन का नियम तो हमेशा एप्लीकेबल है, लेकिन अब तक बेटा हम लोगों ने सिंगल सिंगल ब्लॉक की बात करी है ना बेटा, अब हम कर रहे हैं एक साथ दो चार बॉडीज के लिए एक साथ, ठीक है बच्चा। तो देखो बेटा अब मैं कहूँ system, है ना बेटा? तो system क्या कहोगे? system कहोगे बेटा एन ऑब्जेक्ट और ए कलेक्शन ऑफ और a collection of more than one object. समझा बेटा? system का मतलब क्या हुआ? तो कहोगे system एक अकेला ऑब्जेक्ट भी हो सकता है बेटा और एक से ज्यादा भी हो सकता है। ठीक है बच्चा? तो देख, एक से ज्यादा वाली बात करनी है हम लोग को, एक वाली बात तो कर चुके हैं हम लोग, है ना बेटा? तो इमेजिन करो कि हम एक से ज्यादा वाला केस की बात कर रहे हैं। ठीक है बेटा? तो देखो, मान लिया मैंने ए बी सी और ये मैंने मान लिया बेटा डी और ये मैंने मान लिया ई। ठीक है? तो देखो बेटा, और ये मैंने क्या कहा? ये मैंने कहा बेटा बाउंड्री, ये मैंने क्या कहा? बाउंड्री। ठीक है? तो देखो बेटा, हमारे बाउंड्री के जो अंदर है, हमारे बाउंड्री के जो अंदर है वो system है। हमारे बाउंड्री के जो अंदर है बेटा वो क्या है? system है, है ना बेटा? और हमारे बाउंडिंग के जो बाहर है बेटा, system के जो बाहर है वो क्या है? सराउंडिंग है। समझे बेटा? तो मानो कि हमारे इस एजम्पशन में टोटल कितने मेंबर? पाँच मेंबर। कितने मेंबर बेटा? इन टोटल पाँच member, A B C D E. लेकिन हमने system किसको चुना? हमारे system में कौन कौन है बोलो? हमारे system में कौन कौन है? ए बी और सी, है ना बच्चा? अब देखो, ये सारे बॉडीज आपस में फोर्स लगाएँगे बेटा, है ना? चलो मान लिया मैंने ए और बी, है ना बेटा? तो कहोगे ये इस पे ऐसे फोर्स लगाएगा और ये इस पे ऐसे फोर्स लगाएगा, है ना बेटा? ये इस पे ऐसे फोर्स लगाया और ये इस पे ऐसे फोर्स लगाया, Newton third law action reaction. इस पे बेटा ये ऐसे फोर्स लगाया और इस पे ये ऐसे फोर्स लगाया। ठीक है बच्चा? अब देखो ई वाला बॉडीज इन सब पे फोर्स लगाएगा, क्या कहोगे? कहोगे इस पे बेटा देखना बेटा ध्यान से, तो देखो बेटा, ए और ई का फोर्स ऐसे और ऐसे, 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 ऐसे और ऐसे, है ना बेटा। इससे बोलोगे फोर्स इस वाले से, डी से बोलोगे बेटा फोर्स, डी से क्या बोलोगे देखना, डी से बोलोगे बेटा ऐसे, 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 यहां ऐसे, ये वाला फोर्स, ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स। ठीक है बेटा, सबको बात समझ में आई बेटा? इस डायग्राम में गौर करना, इस डायग्राम में बेटा गौर करना कि अगर मैं कहूं बेटा F A B, F B C, F C A, है ना बेटा, बोलो इसमें कितने फोर्सेस लिखे मैंने अभी, मैंने कितने फोर्सेस लिखे? दिख रहा होगा तीन, लेकिन है छह। कैसे? तो कहोगे ए ऑन बी और B on A, B on C, C on A, A C और ए और ए एंड सी। बोलो बच्चा, ठीक है? टोटल कितने फोर्स? सिक्स फोर्सेस, है ना बेटा। इसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा बेटा इंटरनल फोर्सेस। इसका नाम क्या हुआ? इंटरनल फोर्सेस। ठीक है बच्चा, अब सुनना कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट यह है बेटा, sum of internal forces, sum of internal forces in a system is always equal to zero. बोलो बच्चा, समझाओ कैसे? एक्शन रिएक्शन है ना बच्चा, action reaction, action reaction, action reaction. पूरे system में बेटा ये हर बार कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब देखना, अब मैं कर रहा हूं F, F D on A, F D on B, F D on C, F D on E, F E on A, F E on B, F E on C.
ठीक है बेटा, ये क्या दिखा रहा है? By D on A, by D on B, by D on C, by E on A, है ना बच्चा? ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? तो कहोगे ये सारे क्या है बेटा? एक्सटर्नल फोर्सेस। ये सब क्या है बेटा? एक्सटर्नल फोर्सेस। समझे बात को? तो देखो बच्चा, एक्सटर्नल फोर्स जो हमारा है, है ना, वही system को मूव करने का जिम्मेदार होता है, है ना। पूरा system के मूव करने का जिम्मेदार कौन है? सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स, है ना बच्चा। क्या कहोगे? External forces produce, produce acceleration, या कहो प्रोड्यूस, या कहो अफेक्ट, अफेक्ट the system. समझा बेटा? एक्सटर्नल फोर्सेस जो होते हैं वही इफेक्ट डालते हैं, क्योंकि इंटरनल का सम तो जीरो होता है। समझ गया बच्चा? लिख लो इसको, लिख लो बेटा। बी ऑन डी वाला कैसे कैंसिल हो गया? कहाँ कैंसिल हुआ बेटा? बी ऑन डी कहाँ कैंसिल हुआ? बी ऑन डी थोड़ी है बेटा, ये डी ऑन बी है, ये डी ऑन बी है बेटा। उस्मान तुम भी हैंड रेज करो। वैष्णवी बोलो बेटा।
सर सर हमें ये पूछना था कि एक्सटर्नल फोर्सेस क्यों नहीं जीरो होते, मतलब इनमें भी एक्शन रिएक्शन जैसी चीज लगती है।
हाँ तुम्हारी बात तो सही है, तुम सही कहती हो। देखो ये और ये होना चाहिए कैंसिल ना
Yes sir.
Vaishnavi,
Yes sir, yes sir, सुना मेरी आवाज है?
ये और ये कैंसिल होना चाहिए,
यस सर।
लेकिन हमने तो इसके बारे में बात ही नहीं की। हमारा system कौन है,
ए बी सी वाला
है ना बेटा? तो ये वाला फोर्स हमारे system में आया क्या?
नहीं आया,
तो कैसे कैंसिल होगा?
तो हम लोग कंसिडर ही नहीं करते हैं उसको, मतलब।
हाँ हम लोग अपने system की बात करते हैं ना।
Okay, thank you sir. Yes sir, thank you sir.
hmm, Welcome बच्चा। श्रिया बोलो।
हेलो सर.
हाँ बच्चा बोल।
सर डी और ई में कोई फोर्स नहीं लगेगा।
डी और ई में हाँ लगेगा, बिल्कुल लगेगा फोर्स, मैं दिखाने वाला हूँ, वेट कर लो।
अच्छा। नहीं।
समझ गए बेटा सब लोग? अब देखो, अब सोचते हैं बेटा ये डी और ई का भी आपस में कुछ फोर्स होगा, है ना? तो चलो एफ डी और ई में इसके ऐसे फोर्स दिखा दिया मैंने और इसका ऐसे दिखा दिया मैंने फोर्स। ये क्या है बेटा? एफ डी ई है, वो एफ डी ई है, ठीक है बच्चा। आगे सुनो, अब देखो बेटा, जैसे मैंने ये कहा है ना, इसका उल्टा भी कर सकते हो क्या? F A on D, F B on D, F C on D, F A on E, F A B on E, है ना बेटा? एफ ई ऑन सी, बोलो बच्चा, है ना? F D on E, F E on D, इतने फोर्सेस और भी रह गए ना बच्चा। मतलब ये सारे कौन से फोर्सेस हैं? ये वो फोर्सेस हैं जो ई पे लगा या डी पे लगा। तो ई पे लगा या डी पे लगा तो उससे हमें कोई मतलब ही नहीं है ना बच्चा। हम कहेंगे इससे हमें कोई मतलब नहीं है, सिंपल, not of use, है ना बेटा। क्योंकि हमें किसके बारे में बात करनी है? हमें बात करनी है system के बारे में। बात समझ गए ना? आदि लिख रहा है बार बार, मतलब सर हम किसी system को अंदर में रहकर मूव नहीं कर सकते। बिल्कुल सही बोला तुम बेटा, ऐसे मत सोचो, सोचो ये कोई भी system इंटरनल फोर्सेस के सहारे मूव नहीं कर सकता, है ना बेटा। बात समझा ना? कोई भी system इंटरनल फोर्सेस के सहारे मूव नहीं कर सकता, ठीक है बच्चा। उसको मूव करने के लिए एक्सटर्नल फोर्स चाहिए, ठीक है बेटा। अब देखो, तो देखो बेटा, लॉ यहाँ पे क्या है? लॉ यहाँ पे यह है बेटा कि summation of F external vector, मतलब यही सब फोर्सेस है ना बेटा, is equal to, is equal to summation of M A vector, है ना बेटा। क्या कहोगे? समेशन एम ए का मतलब क्या हुआ? M one A one plus M two A two plus M three A three plus M four A four. समझ गए बच्चों? लॉ हमारा क्या है कि summation of F external is equal to summation of M A. अब ये कैसे आया होगा? तो कहोगे एम वन को पकड़ लो, M1 पे सारा फोर्स बराबर M1 A1, M2 पे सारा फोर्स बराबर M2 A2, M3 पे सारा force equal to M3 A3, है ना बेटा? बात समझ गए, है ना? अब कहोगे कि सारे इक्वेशन को ऐड कर दूं मैं, सारे इक्वेशन को ऐड करेंगे तो कौन कौन सा फोर्स आएगा? यही सब फोर्स ना आएगा बच्चा, बोलो, और कोई फोर्स तो आएगा नहीं। इस वाले का सम सब जीरो हो जाएगा। इसका मतलब बचा कौन? सिर्फ ये वाला, सिर्फ ये वाला equal to M one A one plus M two A two plus M three M three. ठीक है बेटा? लक्ष्य क्या पूछ रहा हो तुम? हैंड रेज करो। लक्ष्य बोलो, लक्ष्य क्या दिक्कत?
Hello sir.
हाँ बोलो।
सर आपने अभी कहा कि मतलब इंटरनल फोर्स से कोई चेंज नहीं होता है।
हाँ
तो सर हम लोग सर जो स्विंग वाला झूला होता है सर, वो सर वो सर चेंज कैसे हो जाता है जब हम लोग आगे पीछे होते हैं तो उसकी वेलोसिटी?
हाँ बच्चा, किसकी वेलोसिटी बढ़ बढ़ घट क्यों जाती है?
हाँ सर।
तो बताओ स्विंग वाले केस में फोर्सेस कौन कौन से लग रहे होते हैं?
सर एक सर नीचे हमारे मास जो फोर्स दे रहा होता है ग्रेविटेशनल फोर्स, और ऊपर टेंशन सर जो लगता है।
एमजी। हाँ तो अब बताओ इसमें एक्सटर्नल फोर्स कौन है? टेंशन और एमजी है ना बच्चा?
Yes sir.
फिर
ओके सर। तो सर हम लोग जो फोर्स लगाते हैं उसका कोई मतलब नहीं हुआ उसमें।
हम जो फोर्स लगाते हैं उससे कुछ नहीं हो सकता है। जैसे मान लो तुम अगर बस के अंदर बैठ जाओ, तुम बस के अंदर कितना भी कूदोगे तो क्या बस आगे जाएगी बच्चा?
No sir.
है ना? क्वाजी बोलो।
सर आवाज़ आ रही है?
हाँ थोड़ा तेज बोलो।
आवाज़ आ रही है सर?
हाँ आ रही है बेटा, बोलो।
सर ये लॉ एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देना सर।
लॉ कैसे है बताऊं?
जी सर।
अब बताओ बेटा, अगर अब सिर्फ M1 की बात करें हम लोग तो ऐसे बोल सकते हैं कि resultant force equal to M1 A, M1 A1।
Yes sir.
वैसे ही बी की बात करें, resultant force equal to M2 A2।
Yes sir.
फिर सी की बात करें, resultant force equal to M3 A3।
Yes sir.
अब तीनों इक्वेशन के ऐड कर दो
Yes sir.
तो राइट वाला इक्वेशन क्या बन गया? समेशन ऑफ एम ए बन गया ना।
Yes sir.
और लेफ्ट साइड में क्या बोलोगे? सारे आ गए फोर्सेस।
Yes sir.
तो सारे फोर्सेस कौन कौन से आए होंगे? इंटरनल आया होगा, एक्सटर्नल आया होगा, ही नहीं आया होगा बेटा?
Yes sir.
Internal force का सम तो जीरो हो जाता है, तो बचा कौन?
Yes sir. ठीक है सर, ठीक है।
गौजी।
यस सर एक्सटर्नल वर्क है सर।
अच्छा बेटा, अभी हम लोग क्या करना है discuss?
Sir discuss sir.
Optics पूरा हो गया था,
जी सर, ऑप्टिक्स पूरा हो गया था।
कंप्लीट,
जी सर।
तो ऑप्टिक्स से कुछ भी नहीं करना हम लोग को डिस्कस।
नो सर।
अच्छा बेटा, तो अभी आज, आज का होमवर्क क्या था वैसे?
सर एक्सरसाइज वन का सर पार्ट वन और पार्ट सेकंड में sir section A B C D N L M का sir.
laws of motion में, लॉज ऑफ मोशन में ना।
यस सर, यस सर।
चलो बच्चों, सब लोग सीट निकालो बेटा, सब लोग, सब लोग सीट निकालो। Exercise one part one, exercise one part one section A, exercise one part one section A, किसी को नहीं पूछना। Exercise one part one section B, लक्ष्य ने पूछा बी सिक्स, उत्कर्ष को पूछना है ए सेवन का एच, उत्कर्ष को पूछना है ए सेवन का एच, ए सेवन और बी सिक्स दो डाउट लोगों का आया। देखते हैं बच्चा, ए सेवन का एच में ये तो सिर्फ ही बड़ी डायग्राम बेटा है। उत्कर्ष देखो बेटा, उत्कर्ष देखो, एच में ए सेवन का एच देखो बेटा, अगर हम बड़े वाले ब्लॉक का बनाए बी डी, तो बड़े वाले का देखो बेटा, ये बड़ा वाला ब्लॉक हो गया बेटा, है ना बेटा। इस बड़े वाले ब्लॉक के साथ पुली फिक्स है ना, कैसे कैसे बोलोगे देखो, बोलोगे ऐसे टेंशन, ऐसे टेंशन, यहाँ से बेटा नॉर्मल नीचे, ये बेटा एन वन है ना, यहाँ से बोलोगे नॉर्मल इधर एन टू, यहाँ से यहाँ बोलोगे normal N three, gravitational force बोलोगे एम जी, और जमीन से नॉर्मल बोलोगे एन फोर। हो गया, ठीक है बेटा। अब देखो ऊपर वाले ब्लॉक का एम वन के लिए, एम वन के लिए देखो बेटा, तो कहोगे एम वन जी ऊपर एन वन और टेंशन टी। एम टू के लिए, एम टू के लिए बेटा M two G tension T action का रिएक्शन, एन टू एक्शन का रिएक्शन एन थ्री। ठीक है बच्चा, एन फोर जमीन से आएगा ना बेटा, जमीन को टच कर रहा है ना, तो नॉर्मल आएगा ना बेटा वहाँ से। अब देखो बी, बी में सत्यम को पूछना है बी टू का सेकंड और बी फाइव। देखो बेटा बी टू में बी टू बी टू में सेकेंड कहता है calculate the contact force between M one and M two M one M two के बीच में कॉन्टेक्ट फोर्स तो देखो बेटा, जिस तरह से फोर्स लग रहा है बेटा, ये तो क्लियर है कि दोनों तरफ़ से फोर्स अगर बराबर है बेटा तो एक्सेलरेशन ज़ीरो होगा। बोलो बेटा एक्सेलरेशन ज़ीरो होगा ना बच्चा? ठीक है, अब देखो एक्सेलरेशन अगर ज़ीरो होगा तो अगर मैं किसी एक का डायग्राम बनाऊँ एम वन का तो कहोगे ऐसे एफ़ और ऐसे बेटा एन है ना? ये एक्सीलेट नहीं कर रहा। इसका मतलब बेटा एन इक्वल टू एफ़ समझ गए? आंसर में एन फोर नहीं दे रखा तो मिसिंग है, होना चाहिए बच्चा। बी फाइव देखो। बी फाइव क्वेश्चन क्लास में कराया बच्चा, नहीं पूछो वो। बी सिक्स देख लो। बी सिक्स बेटा, कहता है स्फेरिकल बॉडी मास फाइव के जी है ना बेटा? ध्यान देना बी सिक्स में। कहता है बेटा, एक ऐसे इंक्लाइन सरफेस इस इंक्लाइन सरफेस का बेटा एंगल है तीस डिग्री, है ना? और ऐसे रखा है बेटा बॉडी, है ना? तो देखो बेटा, इस इंक्लाइन का जो तीस डिग्री एंगल है बेटा, इसका जो होगा नॉर्मल, ये ऐसे लग जाएगा। यहाँ से यूँ लगेगा बेटा नॉर्मल, मान लिया ये एन वन, है ना बेटा? ठीक है, अब सब लोग देखो बेटा इस चीज़ को, अगर यहाँ से आगे बढ़ा दे हम लोग तो ये भी एंगल नब्बे डिग्री है बच्चा, ये भी एंगल नब्बे डिग्री है ना? और यहाँ से अगर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दूँ बेटा तो ये एंगल हो जाएगा तीस डिग्री, इसका मतलब ये एंगल हो गया बेटा साठ डिग्री, ठीक है, है ना? अब चलो दूसरा सरफेस, दूसरा हमारा सरफेस बेटा ऐसे है, ये है बेटा 45 के एंगल पे, ये है बेटा 45 के एंगल पे, तो 45 में टेंशन ही नहीं होता, 45 में तो ऊपर नीचे एंगल 45 45 हो जाता है ना बेटा। अब कहोगे यहाँ से नॉर्मल फोर्स ऐसे मान लेगा N2, है ना बेटा, और सेंटर ऑफ़ मास से ग्रेविटेशनल फोर्स mg, बोलो बेटा, ठीक है। N2 का तो एंगल कोई दिक्कत ही नहीं बेटा, 45 ही होगा। अब कंपोनेंट तोड़ लो, N2 का कंपोनेंट ऐसे हो जाएगा N2 cos 45 और यहाँ से N2 sin 45। N1 का बेटा ऐसे कंपोनेंट N1 cos 60, ऐसे बेटा N1 sin 60, तो ये बराबर ये और ये बराबर ये प्लस ये, सॉल्व कर लो, खत्म। सेक्शन सी में आ जाओ।
सेक्शन सी है बच्चा, C two C four, C one C two C four. Okay देखो बच्चा, question number C one, C one कहता है बेटा a 1 metre long massless string fixed with a wall is pulled horizontally by applying a force of 10 newton. देखो तो बच्चा सी वन में एक वॉल मान लो, यहाँ से स्ट्रिंग मान लो, और इस वाले पॉइंट से ऐसे फोर्स लगाया बेटा 10 न्यूटन का। तो पहला कहता है बेटा the tension at a point 0.5 metre at 0.75 metre और by the string at the rigid support, है ना बच्चा। तो देखो बेटा स्ट्रिंग में कोई मास नहीं है, स्ट्रिंग में कोई मास नहीं, तो देखो बेटा अगर तुम यहाँ से ऐसे खींचोगे बेटा तो रस्सी जो टेंशन फोर्स लगाएगा वो यहाँ से इधर लगाएगा टी। बोलो बेटा इस वाले पॉइंट पे उस वाले पॉइंट को तुमने ऐसे खींचा फोर्स 10 न्यूटन से, तो रस्सी ऐसे खींचेगा टी से, और ये वाला पॉइंट में कोई मास नहीं, जिस पॉइंट में मास ना हो बेटा रिजल्टेंट हमेशा जीरो। इसका मतलब कंफर्म हो गया कि टेंशन कितना हो जाएगा बेटा 10 न्यूटन। और स्ट्रिंग कैसा है, यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म स्ट्रिंग में पूरी लंबाई में टेंशन सेम रहता है बच्चा ना, तो ए बी सी सबका सेम आंसर। बेटा एन टू का एंगल में टेंशन नहीं बेटा, एन टू का तो 45 एंगल है, तो वर्टिकल से कहोगे 45 एंगल बीच में, तो ऊपर नीचे दोनों एंगल 45 हो जाएगा ना। देखो सी टू में, C two number question, C two कहता है बेटा a block of mass 1 KG is suspended by a string of length 1 metre, है ना बेटा, मास 1 केजी लेंथ 1 मीटर, है ना बेटा, रस्सी का भी मास है। टेंशन निकालना लोवेस्ट पॉइंट पे, मिड पॉइंट पे और सपोर्ट पे टेंशन निकालना है। देख बच्चा सवाल कहता है सीलिंग, है ना बेटा, सीलिंग से एक स्ट्रिंग, सीलिंग से एक स्ट्रिंग, स्ट्रिंग की लंबाई बेटा 1 मीटर और मास भी 1 केजी, और इसके नीचे बेटा ब्लॉक 1 केजी का। ये वाला पॉइंट ए मान लो, बीच वाला पॉइंट बी मान लो, ये वाला पॉइंट सी मान लो, ठीक है बेटा। अब सारे बॉडी का सारे पार्ट का एफबीडी बना दो, ठीक है बेटा। तो इस ब्लॉक के लिए, इस ब्लॉक के लिए, है ना बेटा, इस रस्सी के लिए, ए से बी, ए से बी, फिर इस रस्सी के लिए बी से सी। ठीक है बेटा, अब देखना है बी डी, ध्यान देना बेटा, पता है ना टेंशन हर जगह खींचता है, है ना बेटा? ये भी तुमको पता है कि रस्सी में अगर मास हो तो हर जगह टेंशन अलग-अलग हो सकता है बच्चा, तो अलग ही अलग मान के बनाओ इस बार। कहोगे इस वाले पॉइंट पे ऐसे टेंशन टी सी, इस वाले का टेंशन टी बी, है ना बेटा? और इस रस्सी में खुद ही मास है, तो ये आधी रस्सी है ना बेटा, आधी रस्सी का मास हाफ किलोग्राम, तो इसका खुद का ग्रेविटेशनल फोर्स कितना बेटा, हाफ जी। ये बात समझ गए? इसका हो गया बेटा कितना, हाफ जी। ओके, अब चलो, अब कहोगे बेटा इसके लिए ये टेंशन टीबी ऊपर, यहाँ से एक्शन रिएक्शन, यहाँ से टेंशन नीचे बेटा टी ए, इसका खुद का वेट नीचे हाफ जी। ठीक है बेटा, अब इसके लिए एक्शन का रिएक्शन टी ए है ना बेटा, ग्रेविटेशनल वन जी। समझ गए? सारे पार्ट्स को इक्विलिब्रियम में लिखो, प्रॉब्लम सॉल्व। ठीक है बेटा, सी फाइव, सी फाइव पूछना है। अब देखो बेटा सी फाइव में क्वेश्चन नंबर सी फाइव, देखो बेटा सी फाइव में कहता है a mass M is held by applied force F and a pulley system as shown in the figure. क्यों पूछ रहे हो बच्चा, सिंपल तो है। Draw a free body diagram of each pulley. Each pulley का बनाना है फ्री बॉडी डायग्राम, है ना बेटा? तो सब में टेंशन का सिंबल दिया हुआ है। तो देखो बेटा, जो नीचे वाला पुली है फर्स्ट वाले पार्ट के लिए, नीचे वाला पुली के लिए यहाँ से ऐसे हो जाएगा बेटा टी फोर, यहाँ से ऊपर हो जाएगा बेटा टी थ्री, है ना, और यहाँ से इधर हो जाएगा बेटा टी टू। ठीक है, बड़े वाले पुली के लिए कहोगे इधर से हो जाएगा टी थ्री, है ना बेटा, सेंटर से हो जाएगा टी टू, है ना बेटा, और यहाँ से हो जाएगा टी वन। ठीक है, और ऊपर की तरफ हो जाएगा कितना बेटा, टी फोर। समझ गए? दोनों पुली का हो गया। हाँ बता दूँगा सी फोर, वेट कर लो। अब कहता है बेटा find the tension in each segment of rope T one, T two, T three, T four. सब में टेंशन निकालना है बेटा, सब में टेंशन निकालना है, है ना। तो पता है ना मास एम मूव नहीं कर रहा, तो मास एम के लिए, मास एम के लिए ये हो गया बेटा। अच्छा ये टी फाइव है, ये टी फाइव और ये एम जी, बॉडी मूव नहीं किया बेटा, तो टी फाइव बराबर एम जी होगा बेटा। अब क्या लिख दोगे कि अगर हम टी फाइव को, अगर टी फाइव को हम टी मान लें, है ना बेटा, इसको अगर टी मान लो तो ये हो गया T by two, T by two, है ना बेटा। फिर ये हो गया टी बाई टू, और ये हो गया टी बाई टू, और ये हो गया टी बाई टू। बोलो बच्चा, हो गया ना। अब जहाँ पे वो मास को पकड़ रखा है बेटा, जहाँ पे रस्सी को पकड़ रखा है, उस वाले पॉइंट पे क्या कहोगे, इधर फोर्स एफ और इधर टेंशन टी बाई टू, तो F equal to T by two, खत्म। सी फोर देखो, सी फोर में कहता है बेटा पहला पार्ट में distance travelled by the block in the first two second. तो बेटा एक्सेलरेशन निकालो ना बेटा, एक्सेलरेशन निकाल करके एस बराबर हाफ ए टी स्क्वायर, क्यों पूछ रहे हो बेटा ये? टेंशन इन द स्ट्रिंग एक क्वेश्चन क्लास में किया भी तुमने है, T minus M one G equal to M two M A, M two G minus T बराबर एम टू ए, ये दोनों का बराबर हो, खुद से करो बच्चा ये। चलो आप आज सी तक करेंगे, पार्ट टू में आ जाओ, सेक्शन डी कल करेंगे, अभी पार्ट टू में आओ, पार्ट टू में आओ बेटा। पार्ट टू का सेक्शन ए नहीं पूछना, सेक्शन बी, बी वन पूछना है राखी को और अमित सिंह को। देखो बच्चा बी वन में देखो बेटा B one, question number B one, B one कहता है बेटा टू ब्लॉक्स, ऐसे कहता है बेटा दोनों में हमको रेशियो ऑफ कॉन्टेक्ट फोर्स निकालना है। देखना बच्चा अच्छा सवाल है, है ना, एकदम तुरंत बन जाएगा सवाल है, देखना ध्यान से। देखो बेटा ऐसे एक मास टू एम बेटा और ऐसे मास एम है ना, यहाँ धकेला एफ फोर्स है। अब कहता है ऐसे हमारा मास टू एम और ऐसे बेटा मास एम यूँ धकेला, है ना बेटा। अब तुम खुद सोचो ये दोनों मास बेटा साथ साथ जाएगा या अलग अलग जाएगा? अलग की कोई संभावना नहीं है बच्चा, साथ में ही जाएगा ना। तो बेटा इसका और इसका एक्सेलरेशन सेम होगा ना बेटा, बोलो होगा ना सेम, है ना। अब सोचो ये वाला जो बॉडी है बेटा, अच्छा सेम क्यों होगा एक्सेलरेशन? क्योंकि फोर्स भी सेम है और टोटल मास भी सेम है, है ना बच्चा। अब देखना इस डायग्राम में कौन सा ऐसा बॉडी है जो सिर्फ नॉर्मल के वजह से ही मूव कर रहा है, तो कहोगे एम। एम जो है बेटा वो नॉर्मल के वजह से मूव कर रहा है ना, इसका मतलब इसके लिए क्या हो जाएगा, तो कहोगे एन वन बराबर एम ए, है ना बेटा। और इसे बताओ नॉर्मल की वजह से कौन मूव किया, तो टू एम ने बेटा, तो इसके लिए क्या लिखोगे, एन टू बराबर टू एम ए, है ना। अब दोनों का रेशियो निकालना है, है ना, एकदम सिंपल है ना बेटा। अब चलो, अब कौन सा पूछा था, बी टू पूछा था कोई। बी टू में, बी टू में सही करना है बेटा, रिजल्टेंट फोर्स बराबर एम ए करके ए निकालो और फिर किसी एक बॉडी का एफबीडी बनाओ। फिर से बोलता हूं, रिजल्टेंट फोर्स बराबर total mass into acceleration A, इससे ए निकाल लो। अब दोनों में से सिर्फ एक बॉडी का एफबीडी बनाओ, बन जाएगा। सेक्शन सी में आ जाओ, C two, C five, C one, C one, C two, C five, C one, C two, C five. देखो बच्चा, सी वन देखो, सी वन कहता है a mass M is suspended, a mass M is suspended. क्या बेटा क्या पूछ रहे हो बोलो तो, इतना आसान सवाल है सी वन में। देख तो ऐसे बना इसको, जो जंक्शन है उसको देख बेटा, तो क्या आएगा, ऐसे टेंशन टी, ऐसे फोर्स एफ और ऐसे मान ले टी वन, है ना बेटा। और फिर कैपिटल एम के लिए कहना ऐसे टी और ऐसे एम जी, है ना बेटा। इस टेंशन टी का वर्टिकल से एंगल बेटा थीटा है, है ना। तो क्या लिख दोगे, लिख दोगे टी वन का कंपोनेंट ऊपर की तरफ, ये टी वन कॉस थीटा और इधर बेटा टी वन साइन थीटा, ठीक है बेटा। तो ये बराबर ये, ये बराबर ये और ये बराबर ये, ठीक है। ये हो गया सी वन। अब देखो सी टू में, सी टू कहता है बेटा the two persons are holding a light rope having its end so that it is horizontal. पंद्रह के जी बाद मास लटका दिया बेटा at the mid point which no longer remains horizontal, the minimum tension required completely is straighten the rope is. देख बेटा क्वेश्चन नंबर सी टू में पहले स्ट्रिंग था बेटा ऐसे, लेकिन जब मैंने मास लटकाया तो ऐसे झूल गया, ठीक है बेटा, झूल गया ये। तो अब कैसे बोलोगे, ऐसे बोलोगे फिफ्टीन जी, ऐसे बोलोगे बेटा टी वन और ऐसे बोलोगे टी टू। ये एंगल मान लो बेटा थीटा, है ना। अब टी वन टी टू का कंपोनेंट करो, टी वन टी टू कंपोनेंट करोगे तो क्या आएगा बेटा, इधर हो जाएगा टी वन कॉस थीटा और इधर हो जाएगा टी वन साइन थीटा, है ना बेटा। टी टू का कंपोनेंट ऐसे हो जाएगा बेटा टी वन कॉस थीटा और ऐसे हो जाएगा T two, T two sine theta. बोलो बेटा बात समझा, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल में इक्वेशन लिखो, क्या लिखोगे, तो आ जाएगा T two cos theta equal to T one cos theta, तो T one equal to T two, ठीक है बेटा, वर्टिकल में।
T two sine theta plus T one sine theta equal to M G. अब दोनों देखो बेटा बराबर है, इसका मतलब टी साइन थीटा बराबर फिफ्टीन जी बाई तो टी बराबर fifteen G by sine theta. बोलो बेटा इसमें कोई दिक्कत, इसमें कोई दिक्कत है किसी को? ठीक है बच्चा, कोई दिक्कत नहीं। चलो देखो आगे फिर। अब कहोगे स्ट्रेटन द रोप, अगर रोप को बेटा हमें सीधा करना है, इसका मतलब थीटा क्या हो जाएगा, टेंडिंग टू जीरो। रस्सी सीधी हो गई तो टेंशन थीटा बहुत जीरो कम हो गया एंगल, इसका मतलब टेंशन क्या हो जाएगा, टेंड्स टू इन्फिनिटी। ठीक है बच्चा, हाँ टू टाइम्स होगा। देखो बेटा अगला सवाल सी फाइव, सी फाइव में ए पार्टिकल ऑफ जोड़ दिया हल्का मास से, total downward force on the pulley कितना होगा? देखते बच्चा सी फाइव में ये हो गया बेटा पुली, ये हो गया स्मॉल एम और ये हो गया बेटा कैपिटल एम। ठीक है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है बेटा, है ना। क्वेश्चन में क्या दिया है कि कैपिटल एम स्मॉल एम से बहुत बड़ा है, बहुत हैवी बॉडी है बेटा। तो कहता है यहाँ का टेंशन निकालना है, तो टी टी और ये टू टी होगा ना बेटा। अब लिख दे इसके लिए, ये ऊपर जाएगा तो टी माइनस एम जी बराबर एम ए, ये नीचे आएगा तो एम जी माइनस टी बराबर कैपिटल एम ए, है ना बच्चा। अब इन दोनों को ऐड कर लो तो ए निकल गया, ए निकल गया बेटा M minus M by M plus M into G, है ना बेटा। अब देखो बेटा M much much more than M, है ना बेटा, बहुत भारी है, तो दोनों बराबर, दोनों बराबर हो गया बेटा, तो A नियरली इक्वल टू जी। अब इसको इसमें पुट कर दो तो टेंशन हो गया बेटा टू एम जी, है ना बच्चा। तो टू टी कितना हो जाएगा बोलो, टू टी हो जाएगा बेटा फोर एम जी। समझ गए? ठीक है बच्चा, तो चल आज के लिए इतना ही। होमवर्क की बात कर लें आगे, तो सेक्शन डी और सेक्शन ई कर लेना बेटा, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ, चेक कर लेता हूं। हाँ बेटा, कल हम लोग section D and section E करेंगे, सेक्शन डी सेक्शन ई, ठीक है बच्चा। आदि को पूछना है कुछ, आदि हैंड रेज करो।